हरियाना का सबसे बड़ा दबंग गाउं इस गाउं के गरामिनों की जावाजी वे चोदर के चर्चे हमेशा ही बने रहे हैं क्योंकि इस गाउं के गरामिनों ने कभी भी अंग्रेजो वे किसी राजा को लगान नहीं दिया यहां के गरामिन किसी सल्तनत के आगे नहीं जुके और हमेशा ही उन्होंने बादूरी वे जजबे का परिच्चे दिया है यहां के गरामिन खुद ही अपनी सत्ता में विश्वास रखते हैं इतियास में लिखा है यह गाउं एक अजास साल पहले बसा था और यह गाउं कई बार बसा वे कई बार उजड़ा है मगर 1496 के बाद गाउं ताई रूप से आबाद हुआ है प्रतेरा से आकर बसे घंघस गोतर के लोगों ने इस गाउं को 1496 में यूं आबाद किया कि वे फिर कभी नहीं उजड़ा इस गाउं में तीन पंचायते हैं जबकि 1987 से पहले गाउं में मातर एक पंचायत थी इस गाउं की अबादी 20,000 से ज़ादा है इस गाउं में करीब 10,000 मत दाता हैं हाला कि लोग सबाग 46 की बात करें तो यह गाउं हिसार लोग सबाग 46 के तहत आता है ग्रामिनों के मुताबिक गाउं के बुजर्गों ने धन्ना जाट के नाम पर गाउं का नाम रखा था धन्ना जाट के तीन लड़के थे उनके तीनों बेटों के नाम पर गाउं के तीन पाने कल्यान, मलवान, त्याड, पनों का निर्मान हुआ है इस गाउं में दो इतिहासिक बौनों का निर्मान भी किया गया है एक पुराना बंगला वे एक नया बंगला इस गाउं के खिलाडी अंतर राष्टिय सतर पर खेल चुके हैं खेल परतियोगताओं में जीत हासिल कर गाउं की पैचान बना चुके हैं असी के दसक में गाउं के भीम सह को दिल्ली में हुए एस याड में गोल्ड मेडल मिला था ये पहले ऐसे खिलाडी थे जी मेडल पराप्त किया था इसके अलावा गाउं के पैरा अलोंपिक खिलाडी जोगेंदर को भी भीम अवार्ड मिल चुका है इस गाउं की दो बेटिया नितू घंगस वै साकसी घंगस भी मुक्केवाजी में गाउं का नाम विशव पटल पर चमका चुकी हैं इस गाउं में उच अधिकारियों की बात करें तो चाप सिंग ईटी ओ वर्तमान में गुरू गुराम में कारिय करत हैं गाउं की कुसम चोदरी राजेस्थान में डी सी के पद पर कारिय करत है जिनोंने उच पदों पर पहुँच कर गाउं का नाम रोसन किया है इस गाउं का नाम धनाना है जो जिला बिवानी में बसा हुआ है यह गाउं जिला बिवानी से लग बग 18 किलोमिटर दूरी पर है आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आएगी हर्याना के सभी गाउं की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ने भूलें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद